दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। महिलाएं भूल कर भी ना करें ये चार काम, घर में आती है गरीबी और बर्बादी। जी हां दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि वो कौन से चार काम हैं जो महिलाओं को हरगिज नहीं करना चाहिए। इससे आपके घर और परिवार में गरीबी और बर्बादी आ सकती है। दोस्तों, इसके लिए आपको वीडियो अंत तक देखना है और अच्छी तरह से समझना है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज का इंटरेस्टिंग वीडियो अब शुरू करते हैं। दोस्तों, घर परिवार हो या समाज, हर जगह स्त्रियों की स्थिति सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है। दोस्तों, स्त्रियों को उचित मान सम्मान मिले, इसके लिए गरुड़ पुराण में बताया गया है कि स्त्रियों को इन चार बातों का ध्यान हमेशा रखना चाहिए। तो वो कौन सी चार बातें हैं, चलिए दोस्तों वीडियो के माध्यम से जानते हैं। दोस्तों, पहली बात है, बहुत ज्यादा विरह से बचना चाहिए। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार किसी भी स्त्री को अपने पति से बहुत अधिक समय तक दूर नहीं रहना चाहिए। दोस्तों, जीवन साथी से विरह स्त्री को मानसिक रूप से कमजोर कर देता है। दोस्तों, पति से दूर रहने वाली महिला को समाज में कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, घर परिवार और समाज में उचित मान सम्मान मिले, इसके लिए स्त्री को जीवन साथी के साथ ही रहना चाहिए। पति के साथ स्त्री अधिक सशक्त और सुरक्षित रहती है। दोस्तों, दूसरी बात है, बुरे चरित्र वाले लोगों का संग ना करें। दोस्तों, स्त्रियों को इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि बुरे चरित्र वाले लोगों से दूर ही रहें। दोस्तों, गलत आचरण के लोगों की संगत से कभी भी संकट की स्थिति निर्मित हो सकती है। दोस्तों, जिन लोगों की सोच गलत होती है वे दूसरों को नुकसान पहुंचाने में थोड़ा सा भी विचार नहीं करते हैं और अपने निजी स्वार्थ और इच्छाओं को पूरा करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। दोस्तों, अतः किसी भी परिस्थितियां में ऐसे लोगों का संग ना करें और इनसे सावधान रहना चाहिए, अन्यथा असुरक्षा, अपयश और अपमान की स्थितियां निर्मित हो सकती हैं। दोस्तों, तीसरी बात है, अपनों की उपेक्षा ना करें। दोस्तों, इस बात का ध्यान विशेष रूप से रखना चाहिए। घर परिवार के लोगों की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। किसी भी परिस्थिति में घर के लोगों का अपमान ना करें, अन्यथा कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि शुभ चिंतकों की उपेक्षा करते हुए पराये लोगों के प्रति स्नेह प्रकट ना करें। इस बात की वजह से बड़ी परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं। लेकिन दोस्तों, आज के माहौल में ऐसा ही चल रहा है, जो अपने हैं वो गैर हैं और जो गैर हैं वो अपने पराये हैं। इस चीज को हमें छोड़ना होगा, तभी एक अच्छे समाज की रचना हो सकती है। दोस्तों, चौथा और आखिरी पॉइंट ये है कि पराये घर में ना रहें। दोस्तों, स्त्रियों को किसी भी परिस्थितियों में पराये घर में नहीं रुकना चाहिए। इस बात की अनदेखी करने पर भयंकर परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, पराये घर में रहने वाली स्त्री को घर परिवार और समाज में भी गलत नजर से देखा जाता है। दोस्तों, स्त्री की छवि पर बुरा असर होता है। साथ ही पराये लोगों पर भरोसा करने से व्यक्तिगत हानि भी हो सकती है। इसलिए स्त्रियों को हरगिज भी पराये घर पर नहीं रहना चाहिए, इसी में ही उनकी भलाई है। तो दोस्तों, ये थे महिलाओं से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण टिप्स जो वीडियो के माध्यम से हमने आपके साथ शेयर किए। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे दिल खोलकर व्हाट्सएप, फेसबुक आदि पर शेयर कीजिए। मैं आपकी सेवा में ऐसे ही मोटिवेशनल और इंस्पायर वीडियोस लाता रहूंगा। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फेयरलेस। जय हिंद।